Hello guys, welcome to my YouTube channel Extreme Ritik. इस वीडियो में हम बात करेंगे HDFC Securities में अगर आपका अकाउंट है एंड आप लोग ट्रेडिंग करते तो कॉल बाय करने का तरीका कौन सा सही है, पुट बाय करने का कौन सा ट्रिक सही है, वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे। ठीक है, so first of all please subscribe my YouTube channel and press the bell icon. अगर आपने HDFC Securities में अभी तक अपना अकाउंट क्रिएट नहीं किया होगा तो लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे। और अगर आपको अकाउंट ओपनिंग वीडियो देखना है तो आप हमारे प्लेलिस्ट में आएंगे तो यहाँ पे आपको HDFC Securities के ऊपर वीडियो मिलेगी, ये रही। आप सिंपल यह वीडियो देख करके अपना अकाउंट ओपन कर सकते हैं। ठीक है, अब सिंपल हम इस एप्लीकेशन को ओपन करेंगे, HDFC Securities। ठीक है, देन यहाँ पे आपको इस टाइप का इंटरफेस मिल रहा है। आप किसी स्टॉक में ट्रेड करें या फिर इंडेक्स में ट्रेड करें तो आपको पता है कि हर दिन आपको अपॉर्चुनिटी मिलती है जिसमें आप कॉल भी बाई कर सके और पुट भी बाई कर सके। ठीक है, बट ये आइडेंटिफाई हम लोग नहीं कर पाते कि कहाँ पे कॉल बाई करना चाहिए, कहाँ पे पुट बाई करना चाहिए। उसका रीज़न है लैक ऑफ नॉलेज। तो यही प्रॉब्लम को हम लोग सॉर्ट आउट करेंगे। आप सिंपल हमारा व्हाट्सअप चैनल ज्वाइन करें जो कि 100% फ्री है, ना ही कोई हमारा सब्सक्रिप्शन है, ना ही कोई हमारा प्राइवेट चैनल है। यहाँ पे हम आपको आइडेंटिफाई करके बताते हैं कि मार्केट में सपोर्ट कहाँ पे है, रेजिस्टेंट कहाँ पे, जिससे आप लोग खुद ब खुद आइडेंटिफाई कर लेंगे कि मार्केट में बाइंग की अपॉर्चुनिटी कहाँ पे, कॉल बाई करने की अपॉर्चुनिटी कहाँ पे है और पुट बाई करने की अपॉर्चुनिटी कहाँ पे है। तो आप लोग चेकआउट कर सकते हैं। और सेम आपको हमारे टेलीग्राम चैनल पे भी मैसेजेस मिलेंगे, तो आप यहाँ से भी ज्वाइन हो सकते हैं। यहाँ पे भी आपको सेम ही हम सिखाते हैं। ठीक है, तो दोनों का लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में देते हैं और हम आपको 100% गारंटी देते हैं कि अगर आप हमसे जुड़ते हैं तो हम आपको प्रॉफिटेबल रिजल्ट प्रोवाइड करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय माता दी।